आप सारे दोस्तों को मेरे चनल पर बहुत बहुत खुशाम अदीद जी तो दोस्तों जैसर के आप सब ने देख लिए मेरा क्रोना टेस्ट फाइनली फाइनली शुकर अलहम्दुलिला अलहम्दुलिला नेगटीव आचका है आज मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ बहुत ही ज्यादा खुश हूँ मैं और जिससे कह सकते हैं कि मैं आपको ब्यान निकार सकता है मैं सिर्म कितना ज्यादा खुश हूँ आप सब की दोस्तों को बहुत बहुत शुक्रिया जिन्हों मैं लिए द्वाइं की मुझे प्यार भ आग़ा है लगोज इस में कुछ आप दिए द affection कुरूझ और जो और इसके ना र– में आ इसके हैं, hemos ही फाइदा ही. और सबसे पहले माँको इस आ हैं पाउना झाहीं, जब आपको फून्म कारती है, आप डाक्या है, यानि आपको क्रोनων है नित वे पिरिए जाहा है obviously जहां आप मीडिया पे सुनते हैं खबरें वगरा देखते हैं नियूस देखते हैं कि हर तरफ ड़ेड़ हो रही है इस बिमारी की वज़ा से और आपको पता चलता है कि आप भी इस बिमारी का शिकार हो चुके है तो somehow कहीं न कहीं ये आपके उपर थोड़ा सवार होने की कोशिश करती है लेकिन इस बात कम आपको बता दूँ कि आप अगर आपकी पोजिटिव अनरजी है और आपका सेल्फ बिलीव है तो ये आपको कुछ भी निकार सेदी है ये सारी एक माइंड गेम है नो डाउट्स इससे डेट्स होती है सब है लेकिन इनसान को पोजिटिव रहना चाहिए स्टे पोजिटिव बिलीव इन यूसल्फ और पैनिक नहीं होना आपने इस चीज़ के साथ धचका तो लगते हैं इनसान को लेकिन अल्ला को याद करें जो जो आपके रिव्स हैं आपके अपने गोड़ फो याद करें और पोजिटिव रहें क्योंकि पोजिटिव अनर्जी जो है इसके अंदर बहुत बड़ा रोल जो हो प्ले करती है जी तो उसके बाद आप बात करेंगे आप बांप लें स्टीम लें गर्म-पानी की उसके न थोड़ आप रवगार डाल लें जो इसके ए व्यक्वर बोलते हैं इंग्लिश में इसके विक्स बोलते हैं स्टीम बगई लें तैंकि गर्म-पानी की बांप वगईर ताके बिला तखीर के वो आप लोगों की बमारी का हाल निकाल सके और आप लोगों की कुछ बेतर कर सके और उसके बाद यह कि आप अपने नमाज वगरा पढ़ें जो भी अबादत आप करते हैं जैसे सिक्खों में जाब जी है सुबगा टाइम हिंदुों में जो भी है यूदिश हैं डिसन्ट मैटर क्रिस्टिंज हैं आप अपने बने प्रेयर करें और उसके बाद जब आप गैरा बारा बज़े के टाइम होता है या दूप वगरा डिकलती है आप धूप लें और दूप जिसम के लिए अच्छी होती हिट मिलती है आपे बोड़े के बहुता है इसके अंदर आप जिसन भी कामता से तो इसलिए यह होती आप के लिए तोड़ी और उसके अलावा यह है कि कि आप चीजों को डेली बेसिस पे रुजाना की रूती। पर चीजों को टिशु होते हैं सैंटैजर तिशु के साथ और सब डालके उसको जैसे लैबटोप्स आपके मुबाइल वगारा कंप्यूटर और ऐसे चीजे रुदे के लौक वगारा हैंडल वगारा होते हैं इनको आप बेसिस पे साफ करें दुपहर का खाना काईंगे आप दुपहर के खाने के फिर उसी तत्रह से भही रुटिन करें अब यह कर सकतेए एक सेफ likely अब भाब बेशन रहने दें गरब पानी के साथ घरारे करें उसके इंदर और उसके आप आप को थोड़ा सब मसला है तो फिर नाग पे विक्स वगरा लगाएं और रात के टैन भी फिर ये करें और सोने से पहले रात के टैन खाने के बाद आप गरारे करें और इसके बाद आप बाप लें और उसके बाद रात को सोने से पहले एक दफ़ा नाग पे फिर विक्स लगाके और सीधा बिस्तर में च जो मेरे साथ खुद के साथ ही, जो मैंने खुद की है, ठीक है, काफी चीज़े आप लगो ने सुनी होगी, कोई कुछ करता है, कोई कुछ, ओबियसली वो चीज़े बुरी नहीं है, वो करनी चाहिए आपको, लेकिन मैं वो बताओं को, जो मेरा परसनल एक्सपिरियंस है, डा आए गलास और इसके पाद जूच कहते हैं, जूच को प्यूर नेक्टर वाला तुक है, वो ज्यादा अच्छा होगा, क्वीटामेन उज्यादा ज शयदा आच्यों, वीटामेन आच्रो विटामेन सी वेका होते हैं, उसके अदर अब जिवादा से ज्यादा पागों, जिव जिसमें फैट होती है या ओई होता है यह आप चीज़े नाक है लॉमल जैसे रस वगएर होते हैं चाहे के साथ या कुछ और जो रोटी वगएरा सिंपल होती है सुक्की रोटी जो बोलते हैं उर्दो या पंजाबी में वो खाएं और साथ इसके सालन वगएरा और उसके है कि अब नाश्टे के बाद दुपहर के खाने के दरम्यान टाइम है उसके अंदर आप यह है कि थोड़ा सा माल्टा ले लें नियूंगा एक दो माल्टे खाएं माल्टे च्छोते हैं विटामेंस से उसके बहुत अच्छे हैं यह खास दो पर करोना वालों के लिए और इस से आपको खांसी बगरा आएगी उसके बाद फिर ये ये कि दुपार का खाना जब आप खायें तो फीका सालन हो उसके अंदर मिर्चे ना हो और तेल जो है ना होने के बराबर हो पूर्ट ही कम तेल हो और सुकी रोटी बगरा हो जासा उसके वह ज्यादा बेहतर है और उसके आप लोगों के लिए और साथ में माल्टे वगरा भी खाएं और और इसके लावा यह है कि जब मैं दोपैर का खाना कहता था दोपैर के खाने के फोरण बाद थोड़ी दिर बाद मैं एक विटामेंसी की जो गोली होती है पानी में डालके पीते हैं उसके वज़ा यह है कि करती है रहा करती करका ऐड तो रात के खाने के फ़ड़ी हुरू Parks बाद ब्हीं अदर नेए तहलए पानी आपनी आतना पी यह में जो आपको पीपी गलर का पानी के तरह को हो यह आने कि आप इतना ज्यादा पैंना चाहिए ठीक है यह ङार पानी आपके घला इना चाहिए इसके अंदर खराश ना आये ज्यादा से ज्यादा पानी भी हैं और इसके बाद रात की रुटीन रात की रुटीन भी वह ऐसी तरह से है और जैसे मैंने आप उब जो चीज़े बताई हैं क्योंकि इसके अदर मैडिसन बगरा कोई नहीं है मुझे ने कोई मेडिसन नहीं दी ती जो खुद ही वो जो देसी टोट के होते हैं मैंने वो अजमा है और जो मैंने अजमा है वो आप लोगे समने में पेश कर रहा हूँ यह मैंने डाइट प्लांग था और साथ साथ मैं एक चीज़ और आप बता दूँ जो चावल बगर होते हैं राइस जीसे बोलते हैं चावल यह बिलकुल मत खाईए गा यह भी रिशात अदा करते हैं यह बिलकुल मत खाईए थीक है इसे प्रहेश करें केले और चावल बगरा इनसान का दिल तो बहुत करता है से चीज़ें को मीठें इस तरह की चीज़ेंगे मसाले वाले चीज़ें खाने को लेकिन ये आप लोगों की लिए ठीक नहीं है तो बराए महरबाने के इस से थोड़ा सा इश्टनाब करें और परहेज करें चीज़ों से और उसके बाद है कि मैं आप लोगों से request करूंगा hand में फिर आप लोगों से के please खुदारा घरों में रहें ज्यादा से ज्यादा कोशिश ये करें कि कोई काम हो किसी मजबूरी में तो फीरी जाएं बाहर और हाथों में दस्तानों का इस्तमाल करें और इसके लाव़ ये है कि मास्क पनें और मासक के अंदर ये है कि ज है जैसे ठेक Snor rear clerk कुछ भी नएं या तो मास्क फगले लाजब कूर वगल बाना सकते हैं आप क्वार रोते हॉघ वगल हैं तो आपको रर्माल वयद्वार लेकर कोई वरक Cumpl आप्ए करें बंदबस्त करें इस तरह से बगार मास्क को बाहर मत निकला करें ठीकर है है और इसके मास्क में मैं आप्करों को बताना बनाद की अग्चार था मास्क वह यह है कि N95 वाला मास्क है यह मैं यूज कर रहा हूं और जब मैं डॉक्टर के पास गया था अपना अड़र्ट अगेपनिस लेने के लिए अपना ड्सल्ट तो फिर भी मैं यह वाला मास्क पहने के गया था और इसके अंदर जो यह एक चीज मैं आपको बता हूं जो मास्क को मैं अकसर देख रहा था वीडियो बगारा को जो मास्क होते है वो जो यह चीज जो आप लोग देख रहे हों कि इसके अंदर यह इस तरह से जाली बगारा लगी होगी इसका यह फाइदा है कि यह आपका जो ना क्या अगर आप ज़्यादेर मास्क पहने रखेंगे कि दो तीन घेंटे यह यहां पर निशान वगरा डालना शुरू कर देगा और इस तरह की अगर चीज होगी वह बनी होगी जाली सी वह से क्लिप जिसे बोलता है नरम सा होगा तो फिर आपको निशान वगरा नहीं पड़ेगा और यह आप लोगों के लिए बहुत फाइदा करते हैं हमारे जो भी मर्द हजरा जो होटल में चौप करते हैं कुछ भी जब आप कीचन के बाद जाएं तो खुदारा अपने हातों को किचन में जाने से पहले अच्छी तरह से दो लें साबन के साथ बेशक एक दफाए यह दो दफाए और उसकी वज़ाई है कि जो आप ह कहल होती है हैं से निटाइजर जब आपको पता है कि कम सिक्स्टी परसेंट अलकोह तो उसके अंदर होनी चाहिए तो अलकोहल जाए वह आप लोगों को जब हाथ कीचन में जाते हैं तो आपके हाथों को आग लगने का ख़त्षा हो सकता है अंदेशा हो सकता है तो फरेए लगने का काफी कुछ सेखने को मिला होगा इसमें पूरी कोषिश की कि ही कि मेरा डेली का डैट प्लैन क्या था और हम क्या है 26 किया वगारा किस तरह से मैंने क्या कुछ किया उमीद करता हूं कि आप लोगों के लिए ये कुछ ना कुछ मेरी मीडियो जा मददकार थाबित हुई होगी और अगर आप लोगों के दिल में ये सवाल हो कि मुझे करोना से कैसे हुआ उसका सिंप्टम्स वगारा क्या है तो आप ल लोगों को जवाब दे सकों और किसी किसम का कोई सवाल हो आमिर से पूछें और अल्ला ताला हम सब को इस बुमारी से नजात दिलाएं और एंड में मैं आप सब बहुत-बहुत रमजान मबारिक हो और एक तफ़ाँ मैं पिर आप लोगों को बहुत-बहुत शुकर गजार बहुत शुकरिया अदा करता हूं जिन लोगों ने में लिए द्वाएं की और प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा शेयर करें हो सकता है कि किसी के लिए ये वीडियो फाइदा मन साबित हो जाए और प्लीज मेरे चैन दवा में याद रखे, आला हाफिज